Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज के वीडियो का टॉपिक है Famous Players. तो आज हम जानेंगे कुछ Famous Players के बारे में, किस स्पोर्ट से वो रिलेट करते हैं और उनके बारे में जो भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होगी वो भी आप सभी से शेयर की जाएगी। तो फ्रेंड्स, मैंने सभी क्वेश्चन बिल्कुल सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वीडियोस के फ्री में नोट्स पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें Ravi Aditi classes dot com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो हमारी जनवरी से लेकर दिसंबर तक की eBook है ये लॉन्च हो गई है। इस बुक का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करती हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। Male player Lionel Messi is related to which sport? तो देखिए, हर एक प्लेयर के यहाँ पे आप देख सकते हैं उनकी कंट्री भी लिखी है कि कौन सी कंट्री से वो रिलेट करते हैं, ये ध्यान रखिएगा। कई बार एग्जाम में डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि ये किस देश से इनका संबंध है, ठीक है। तो कंट्री आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। लियोनेल मेसी बिलोंग करते हैं अर्जेंटीना से और इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? तो इनका संबंध है फ्रेंड्स फुटबॉल से। अब इससे रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट की अगर हम बात करें तो अर्जेंटीना की टीम से आपको थोड़ा सा याद आएगा, फुटबॉल से ही चलिए रिलेट कर लेते हैं कि जो अभी फीफा वर्ल्ड कप हुआ था, सबसे पहली बात कौन सा एडिशन हुआ था? ट्वेंटी सेकेंड एडिशन हुआ था। और इसे होस्ट किसने किया था? तो कतर देश ने होस्ट किया था। टोटल थर्टी टू टीम्स ने पार्टिसिपेट किया था। जो चैंपियंस रही थी अर्जेंटीना की टीम ने जीता था और फ्रांस की टीम जो है वो इसमें रनर अप रही थी। अर्जेंटीना की टीम के कैप्टन थे लियोनेल मेसी और फ्रांस की टीम के कैप्टन थे ह्यूगो ल्योरिस। अब चलिए यहाँ पे बात करते हैं कि लियोनेल मेसी को जो फीफा वर्ल्ड कप था उसमें गोल्डन बॉल का अवार्ड मिला था, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। साथ ही में ध्यान रखेंगे इसमें एक और अवार्ड दिया गया था गोल्डन बूट अवार्ड। जो टॉप गोल स्कोरर होते हैं उन्हें गोल्डन बूट अवार्ड दिया जाता है और ये अवार्ड किसे मिला था? क्लाइन मबाप्पे को। कौन सी कंट्री से हैं? फ्रांस से। इन्होंने आठ गोल किए थे तो इन्हें मिला था गोल्डन बूट अवार्ड। और गोल्डन बॉल अवार्ड किसे मिला था? लियोनेल मेसी को। ये अवार्ड दिया जाता है बेस्ट प्लेयर को। तो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपसे यहाँ पे जो बताई है वो सभी इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन है फीमेल प्लेयर मीराबाई चानू, ये मणिपुर से बिलोंग करती हैं, is related to which sport? Mirabai Chanu की बात करते हैं तो इनका संबंध है वेट लिफ्टिंग से, जिसे हिंदी में कहते हैं भारोत्तोलन। मीराबाई चानू फर्स्ट वुमेन थी जिन्होंने सिल्वर मेडल जीता था वेट लिफ्टिंग में इंडिया के लिए। Also she has won gold medal in the Birmingham Commonwealth Games. Very important कि बर्मिंघम कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने कौन सा मेडल जीता था, तो आपको याद रखना है इन्होंने जीता था गोल्ड मेडल।
अगला क्वेश्चन है सुनील छेत्री, ये बिलोंग करते हैं आंध्र प्रदेश से, is related to which sport. Sunil Chhetri का संबंध जो है फ्रेंड्स कौन से स्पोर्ट से है? तो ये फुटबॉल से संबंधित हैं। यहाँ से एक बात ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, सुनील छेत्री को अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया गया और कब इन्हें सम्मानित किया गया था? 2011 में। ऑल्सो इनकी एक और बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है, जो कि हमारी इंडिया का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। पद्मश्री से सम्मानित किया गया था इन्हें 2019 में। देन उसके बाद इन्हें खेल रत्न अवार्ड मिला था, जो कि हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है हमारे इंडिया का, और खेल रत्न से सम्मानित किया गया था 2021 में। तो ये इनकी काफ़ी बड़ी अचीवमेंट्स रही हैं, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है with which sport is Devendra Jhajharia related. तो देवेंद्र झाझरिया का संबंध है राजस्थान से, और बात करते हैं कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है जावलिन थ्रो से। अच्छा फ्रेंड्स, इनकी आ, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखिएगा, 2021 में आ, जो टोक्यो पैरालंपिक गेम्स 2020 हुए थे उसमें इन्होंने कौन सा मेडल जीता था? तो वहाँ इन्होंने जीता था फ्रेंड्स सिल्वर मेडल जीता था। ये आप लोगों से एग्जाम में पूछ सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, with which sport is Cristiano Ronaldo related. तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो हैं पोर्तुगल के प्लेयर हैं, पोर्तुगल मतलब कंट्री के हैं रहने वाले, और किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं फ्रेंड्स फुटबॉल से। अगला क्वेश्चन है female player Mary Kom is related to which sport. तो महिला खिलाड़ी मैरी कॉम ये मणिपुर के रहने वाली हैं और इनका संबंध किससे है फ्रेंड्स? तो ये बॉक्सिंग से यानी मुक्केबाजी से इनका संबंध है। देखिए इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा, Mary Kom has been the winner of world boxing championship for eight times. आठ बार इन्होंने वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप जीती है। Also London summer Olympics twenty two thousand twelve में इन्होंने कौन सा मेडल जीता था? Bronze medal. Next is Formula One race driver Lewis Hamilton, ये ब्रिटेन देश के रहने वाले हैं। Currently racing for which team? So currently ये किस टीम के लिए रेस कर रही हैं? तो सही आंसर है मैकलरन मर्सिडीज़ के लिए जो है फ्रेंड्स ये रेस करते हैं। और कौन सी कंट्री के रहने वाले हैं? ये ब्रिटेन के। नेक्स्ट क्वेश्चन है with which sport is the female player Nikhat Zareen related. तो निखत ज़रीन तेलंगाना से बिलोंग करती हैं और इनका संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध है बॉक्सिंग मुक्केबाजी से। इन्होंने बर्मिंघम कॉमनवेल्थ जो गेम थे उसमें गोल्ड मेडल जीता था, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखें। अगला क्वेश्चन है with which sport is Lovlina Borgohain associated. तो लवलीना बोरगोहेन ये असम देश की रहने वाली हैं, किस खेल से इनका संबंध है? तो ये बिलोंग करती हैं बॉक्सिंग से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है with which sport is Virat Kohli associated. तो विराट कोहली जो हैं वो दिल्ली के रहने वाले हैं और किस खेल से संबंधित हैं सभी लोग जानते होंगे, वेरी, अ, सभी इनके बहुत बड़े फ़ैन हैं देखिए, और ये बिलोंग करती हैं क्रिकेट से, इनका संबंध है। विराट कोहली से देखिए अभी रिसेंट की न्यूज़ ध्यान रखिएगा, रिसेंटली जो है वो ओडीआई क्रिकेट की हिस्ट्री में पांचवीं ये सबसे अधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी बने हैं। सो फिफ्थ नंबर पे आ गए हैं विराट कोहली। और अगर हम इसी लिस्ट में फर्स्ट पोजीशन की बात करते हैं कौन है, सचिन तेंदुलकर, जिनकी ओडीआई, अ, जो क्रिकेट है उसमें सबसे ज़्यादा स्कोर है, सबसे ज़्यादा रन्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, with which sport is PV Sindhu associated. First of all PV Sindhu belong करती हैं आंध्र प्रदेश से और सभी लोग जानते हैं इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है, बैडमिंटन से। फ्रेंड्स अभी जो बर्मिंघम कॉमनवेल्थ 2022 गेम्स हुए थे उसमें पीवी सिंधु ने कौन सा मेडल जीता, ये ध्यान रखिएगा, इन्होंने जीता था इसमें गोल्ड मेडल, इसलिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है। साथ ही में ध्यान रखिएगा इनको अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया गया कब, 2013 में इन्हें अर्जुना अवार्ड मिला था। ऑल्सो इन्हें पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है 2015 में। इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है 2016 में। देखिए फ्रेंड, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का जो नया नाम हो गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। ऑल्सो पीवी सिंधु को पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है, 2020 में इन्हें पद्म भूषण मिला था। ये सभी अचीवमेंट्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, player Neeraj Chopra is related to which sport. Neeraj Chopra belong करते हैं इंडिया के हरियाणा स्टेट से और इनका संबंध है फ्रेंड जावलिन थ्रो से। 2020 के जो ओलंपिक हुए थे फ्रेंड्स, उसमें जावलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा ने जीता था गोल्ड मेडल। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी कह लीजिए इंडिया के लिए भी और साथ ही में नीरज चोपड़ा जी के लिए भी। अच्छा, अगर हम इनकी अवार्ड्स की बात करें तो इन्हें भी अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया गया है, 2018 में इन्हें मिला था। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड इन्हें मिला था 2021 में। देखिए उस टाइम पे मेजर ध्यानचंद के नाम से जाना जाता था अवार्ड, इसलिए मैं वही नाम ले रही हूँ। ऑल्सो देखिए रिसेंट का जो इनका अवार्ड है वो है पद्मश्री, तो पद्मश्री इन्हें मिला 2022 में। तो ये रिसेंट वाला अवार्ड ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम के लिए इम्पॉर्टेंट हो सकता है। अगला क्वेश्चन है with which sport is Max Verstappen associated. So Max Verstappen ये नीदरलैंड के रहने वाले हैं और इनका संबंध है फार्मूला वन रेस से। ये रेड बुल की जो है वो कार को ड्राइव करते हैं। अगर हम फार्मूला वन रेस की बात करते हैं तो फ्रेंड 2022 में जितनी फार्मूला वन रेस हुई हैं, ज़्यादा फार्मूला वन सबसे ज़्यादा किसने जीती है, मैक्स वर्स्टैपेन ने जीती हैं। चलिए एक बार मैं आपको रिवाइज़ करा देती हूँ इन्होंने कौन कौन सी जीती। तो इन्होंने जीती Saudi Arabian Grand Prix, then Emilia Romagna Grand Prix भी मैक्स वर्स्टैपेन ने जीती है। उसके बाद ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स अगली मियामी ग्रैंड प्रिक्स ये किसने जीती है? मैक्स वर्स्टैपेन ने। स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स इन्होंने जीती। उसके बाद इन्होंने जीती थी अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स। ये सभी इंपॉर्टेंट है जितनी मैं आपको बता रही हूँ। कैनेडियन ग्रैंड प्रिक्स भी जीती है मैक्स वर्स्टैपेन ने। नेक्स्ट पॉइंट ध्यान रखेंगे, फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स इन्होंने जीती। उसके बाद बेल्जियन ग्रैंड प्रिक्स भी इन्होंने जीती। इटालियन ग्रैंड प्रिक्स जीती है इन्होंने। यूनाइटेड स्टेट्स ग्रैंड प्रिक्स जीती and Mexico City grand prix. तो ये जितनी मैंने आपको बताई हैं ये सभी फार्मूला वन रेस हैं और ये किसने जीती हैं? मैक्स वर्स्टैपेन ने। अगला क्वेश्चन है, Sakshi Malik is associated with which sport? Sakshi Malik belong करती हैं हरियाणा स्टेट से और इनका संबंध है फ्रेंड्स रेसलिंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which sport is Anju Bobby George associated? Anju Bobby George ये भारत के केरला स्टेट की रहने वाली हैं और ये बिलोंग करती हैं लॉन्ग जंप से। नेक्स्ट है friends, Sania Mirza is related to which sport? Sania Mirza belong करती हैं महाराष्ट्र स्टेट से और इनका संबंध है टेनिस से। बात करते हैं कि कुछ इनके अवार्ड्स एंड रिकग्नाइजेशन की, तो इन्हें अर्जुना अवार्ड से सम्मानित कब किया गया था? 2004 में। इनको पद्मश्री भी अवार्ड मिला है, इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 2006 में। ऑल्सो इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया है, याद रखेंगे कब? 2016 में। हाँ, 2016 से पहले एक और ध्यान रखिएगा, 2015 में इन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sanket Mahadev Sargar is related to which sport? तो संकेत महादेव सरगर ये महाराष्ट्र स्टेट के रहने वाले हैं और ये बिलोंग किससे करती हैं? वेट लिफ्टिंग भारोत्तोलन से। नेक्स्ट है friend, with which sport is Jeremy Lalrinnunga related? तो इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? फर्स्ट ऑफ ऑल ये इंडिया के मिजोरम स्टेट के रहने वाले हैं और वेट लिफ्टिंग से इनका संबंध है, यानी भारोत्तोलन से। याद रखेंगे फ्रेंड्स, जो भी कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उसमें इन्होंने कौन सा मेडल जीता था? इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। अगला क्वेश्चन है, with which game is Lakshya Sen related? तो लक्ष्य सेन इंडिया के उत्तराखंड स्टेट के रहने वाली हैं और ये बिलोंग करती हैं बैडमिंटन से। Next is with which sport is Anshu Malik related? So Anshu Malik का संबंध किस खेल से है? अंशु मलिक इंडिया की हरियाणा स्टेट से बिलोंग करती हैं और इनका संबंध है रेसलिंग यानी कुश्ती से। Next question is with which sport is Mithali Raj associated? तो मिताली राज ये राजस्थान स्टेट की रहने वाली हैं और ये बिलोंग करती हैं फ्रेंड्स क्रिकेट से। मिताली राज तो हैं देखिए फ्रेंड्स हाईएस्ट रन स्कोरर हैं वुमेंस इंटरनेशनल क्रिकेट में। बात करते हैं फ्रेंड्स इनके कुछ अचीवमेंट्स अवार्ड्स वगैरह की, तो देखिए मिताली राज को अर्जुना अवार्ड मिला था 2003 में। देन याद रखेंगे इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया था 2015 में। इनको पद्मश्री अवार्ड मिला और इन्हें खेल रत्न जो अवार्ड है इससे सम्मानित किया गया था 2021 में। जो खेल रत्न अवार्ड है ये हाईएस्ट स्पोर्टिंग ऑनर है इंडिया का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, Priyanka Nutakki is related to which sport. तो प्रियंका नुटक्की ये आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं और किस स्पोर्ट से इनका संबंध है? ये संबंधित रखती हैं चेस से। यहाँ से एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखेंगे, जो प्रियंका नुटक्की हैं ये ट्वेंटी थर्ड नंबर की वुमेन ग्रैंड मास्टर बनी थी इंडिया की, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है। अगला question, the male player Kidambi Srikanth is related to which sport. तो किदाम्बी श्रीकांत ये हैदराबाद से के रहने वाले हैं और किस खेल से संबंधित हैं? तो फ्रेंड्स इनका संबंध है बैडमिंटन से। Male player Aravindh Chithambaram is related to which sport. Aravindh Chithambaram belong करते तमिलनाडु स्टेट से और इनका संबंध है चेस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Aman Sehrawat is related to which sport. Aman Sehrawat Haryana state से बिलोंग करती हैं और किस खेल से संबंधित हैं? तो फ्रेंड्स इनका संबंध है रेसलिंग से। अगला क्वेश्चन है, male player Rahul Chaudhari is related to which sport. Rahul Chaudhari Uttar Pradesh से बिलोंग करती हैं और फ्रेंड्स किस खेल से संबंधित हैं? Answer is kabaddi. अगला क्वेश्चन है, with which sport is Chirag Shetty related. Chirag Shetty का संबंध किस खेल से है? सही आंसर है बैडमिंटन और ये इंडिया के महाराष्ट्र स्टेट के रहने वाले हैं। For which club does the football player Karim Benzema play. तो करीम बेंजेमा देखिए फ्रांस के प्लेयर हैं और किस क्लब के लिए खेलते हैं ये पूछा गया है, तो ये खेलते हैं रियल मैड्रिड के लिए। Male player Bajrang Punia is related to which sport. तो बजरंग पूनिया ये बिलोंग करते हैं इंडिया की हरियाणा स्टेट से और इनका संबंध किस खेल से है? सही आंसर है फ्रेंड्स रेसलिंग से। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखेंगे, जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे 2022 में, उसमें बजरंग पूनिया ने मेडल जो जीता था वो गोल्ड मेडल जीता था, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, with which sport is the male player Roger Federer associated. Roger Federer belong करते हैं स्विट्जरलैंड से और किस खेल से संबंधित हैं? तो सही आंसर है फ्रेंड्स टेनिस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, for which team does Formula One race driver Carlos Sainz race. तो कार्लोस सेंस ये स्पेन से बिलोंग करते हैं और किस टीम के लिए रेस करती हैं? सही आंसर है स्कूडेरिया फरारी के लिए जो है ये रेस करती हैं।
Female player Alfiya Pathan is related to which sport? तो अल्फिया पठान जो है वो किस खेल से संबंधित हैं? राइट आंसर है फ्रेंड्स बॉक्सिंग से। With which sport is male player Casper Ruud associated? Casper Ruud Norway country के रहने वाली हैं और इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? आंसर है friend tennis. Female player Iga Swiatek जो कि पोलैंड की रहने वाली हैं is related to which sport? तो ईगा स्विटेक की बात करते हैं फ्रेंड्स, ये बिलोंग करती हैं टेनिस से। अगला क्वेश्चन है female player Ashleigh Barty is related to which sport? तो एशली बार्टी ये ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली हैं और किस खेल से संबंधित है? आंसर है tennis. With which sport is Sharath Kamal associated? तो शरद कमल ये भारत के तमिलनाडु स्टेट के रहने वाले हैं और किस खेल से बिलोंग करते हैं? तो ये संबंधित हैं टेबल टेनिस से। अभी फ्रेंड जो कॉमनवेल्थ गेम्स हुए थे उसमें देखिए मेंस सिंगल की बात करते हैं तो उन्होंने मेंस सिंगल में जो है वो गोल्ड मेडल जीता था। उसके बाद मिक्स्ड डबल में भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, उसमें भी गोल्ड मेडल जीता और जो मेंस की टीम वाला हुआ था उसमें भी जो है वो गोल्ड मेडल इन्होंने जीता। तो ये ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैं आपको बता रही हूँ। बात करते हैं इनके कुछ अचीवमेंट्स की, तो देखिए इनको अर्जुना अवार्ड से सम्मानित किया गया था 2004 में। ऑल्सो इनको पद्मश्री अवार्ड भी मिला है 2019 में। रिसेंट ही इनको खेल रत्न से सम्मानित किया गया, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड से 2022 में। तो रिसेंट वाला अवार्ड आप लोगों से पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ravi Kumar Dahiya is related to which sport? Ravi Kumar Dahiya Haryana से बिलोंग करती हैं और इनका स्पोर्ट कौन सा है? तो ये बिलोंग करती हैं रेसलिंग से। Vinesh Phogat associated which sport? Vinesh Phogat ये हरियाणा की रहने वाली हैं और ये भी बिलोंग करती हैं फ्रेंड्स रेसलिंग से। With which sport is Saurabh Chaudhary associated? Saurabh Chaudhary का संबंध किस खेल से है? इनका संबंध है शूटिंग से और ये उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं। With which sport is Kiran George associated? Kiran George का संबंध किस खेल से है? तो ये इनका संबंध है बैडमिंटन से और ये केरला स्टेट्स के रहने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है with which sport is Rafael Nadal associated? तो राफेल नडाल फ्रेंड स्पेन से बिलोंग करती हैं और ये किस खेल से एसोसिएटेड है? Answer is tennis. Smriti Mandhana is associated with which game? Smriti Mandhana belong करती हैं महाराष्ट्र से और ये एसोसिएटेड है क्रिकेट से। अगला क्वेश्चन है with which sport is Sakshi Chaudhary associated? Sakshi Chaudhary belong करती हैं उत्तर प्रदेश से और ये एसोसिएटेड हैं आर्चरी यानी तीरंदाजी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, Harshada Sharad Garud is associated with which sport? Harshada Sharad Garud ये महाराष्ट्र से रह, महाराष्ट्र की रहने वाली हैं और ये एसोसिएटेड है फ्रेंड्स वेट लिफ्टिंग से। अगला क्वेश्चन है, मेल प्लेयर है सजन भानवाला, ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? तो साजन भानवाला जो है ये रेसलिंग से इनका संबंध है और ये हरियाणा स्टेट के रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, with which sport is James Anderson associated? James Anderson belong करती हैं इंग्लैंड से और इनका ये किस खेल से एसोसिएटेड है? आंसर है cricket. Next is female player Naomi Osaka is related to which sport? Naomi Osaka Japan देश की हैं और इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? टेनिस से। याद रखेंगे नाओमी ओसाका, अगर हम फीमेल्स की बात करें तो सबसे ज़्यादा कमाई करने वालों में फीमेल्स में सबसे ऊपर है Naomi Osaka. Female player Vidya Pillai is related to which sport? Vidya Pillai किस खेल से संबंधित हैं? आंसर है स्नूकर से। और किस स्टेट से बिलोंग करती हैं ये? तमिलनाडु से। नेक्स्ट है female player Pooja Patel is related to which sport? Pooja Patel जो कि गुजरात से बिलोंग करती हैं ये एसोसिएटेड है athletics. With which sport is S Srikrishna associated? S Srikrishna किस खेल से संबंधित हैं? तो राइट आंसर है फ्रेंड्स स्नूकर से ये संबंधित हैं। Ravichandran Ashwin is related to which sport? तो रविचंद्रन अश्विन किस खेल से संबंधित है? इनका संबंध है क्रिकेट से और कौन सी स्टेट के रहने वाले हैं ये? तमिलनाडु के। इनके एक अचीवमेंट ध्यान रखिएगा, लास्ट ईयर ही मार्च 2022 के टाइम पे ये सेकंड लीडिंग विकेट टेकर बने थे टेस्ट में और इन्होंने कपिल देव जी का रिकॉर्ड को ब्रेक किया था। इन्होंने टेस्ट में 436 जो है विकेट्स लिए थे, जबकि कपिल देव जी के कितने हैं? 434। तो ये सेकंड लीडिंग विकेट टेकर बने टेस्ट में भारत की तरफ से, तो याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Surya Kumar Yadav is related to which sport? Surya Kumar Yadav Maharashtra के रहने वाले हैं और इनका संबंध भी फ्रेंड्स कौन से स्पोर्ट से है? क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ritika Shriram is related to which sport? Ritika Shriram Maharashtra से बिलोंग करती हैं और इनका संबंध है फ्रेंड्स स्विमिंग से। With which sport is Harmanpreet Singh associated? Harmanpreet Singh ये पंजाब से बिलोंग करती हैं और ये फ्रेंड्स हॉकी से संबंधित है। जो भी मेंस का हॉकी वर्ल्ड कप चल रहा है उसमें जो इंडिया की हॉकी टीम के कैप्टन है कौन है? Harmanpreet Singh. With which sport is Viktor Axelsen associated? तो ये डेनमार्क से के रहने वाले हैं और इनका संबंध है फ्रेंड्स बैडमिंटन से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है with which sport is Alexia Putellas related? Alexia Putellas Spain से बिलोंग करती हैं और इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? फुटबॉल से। P R Sreejesh is related to which sport? बात करते हैं फ्रेंड्स पी आर श्रीजेश की। फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान रखेंगे ये बिलोंग करते हैं केरला स्टेट से और कौन से स्पोर्ट से देखिए इनका संबंध है, तो इनका संबंध है हॉकी से जो है वो ये संबंध रखते हैं। इनकी अचीवमेंट की बात करें तो देखिए इन्हें अर्जुना अवार्ड मिला था 2015 में। ऑल्सो इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है 2017 में। और इन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड मिला था कब? 2021 में। उस टाइम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड के नाम से जाना जाता था, इसलिए याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है with which sport is Arjun Erigaisi associated? Arjun Erigaisi belong करते हैं तेलंगाना स्टेट से और इन ये एसोसिएटेड है चेस से। Rudraksh Patil is related to which sport? Rudraksh Patil shooting से संबंधित हैं और ये महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। Shefali Verma is related to which sport? तो शेफाली वर्मा हरियाणा की रहने वाली हैं फ्रेंड्स और किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? आंसर है cricket. With which sport is Tejaswin Shankar associated? Tejaswin Shankar का संबंध किस खेल से है? Right answer is high jump और ये दिल्ली के रहने वाले हैं। With which sport is Sergio Perez associated? Sergio Perez किस खेल से संबंधित हैं? तो फ्रेंड्स ये एक तो याद रखेंगे मैक्सिको से बिलोंग करती हैं और इनका संबंध है फार्मूला वन रेस से। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है with which sport is Novak जोकोविच associated? Novak जोकोविच ये सर्बिया से बिलोंग करते हैं और किस स्पोर्ट से ये कनेक्टेड है? आंसर है tennis. With which sport is Sumit Antil associated? Sumit Antil किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध है फ्रेंड जैवलिन थ्रो से और सुमित अंतिल ध्यान रखेंगे इंडिया से ही बिलोंग करती हैं। अगला क्वेश्चन है with which sport is Charles Leclerc associated? Charles Leclerc ये फार्मूला वन रेस ड्राइवर हैं और इनकी कंट्री भी याद रखेंगे मोनाको। नेक्स्ट है चेस रमेश बाबू प्रज्ञानंद। तो रमेश बाबू प्रज्ञानंद ये चेन्नई से बिलोंग करती हैं, किस गेम से रिलेटेड हैं? तो ये बिलोंग करती हैं फ्रेंड चेस से। अगला क्वेश्चन है with which sport is Bharat Subramaniam related? Bharat Subramaniam का संबंध, इनका संबंध है चेस से और ये चेन्नई के रहने वाली हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है with which sport is Rani Rampal, जो कि हरियाणा से बिलोंग करती हैं। तो फ्रेंड्स अगर बात करते हैं रानी रामपाल की तो कौन से खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध है फ्रेंड्स हॉकी से। इनकी कुछ अचीवमेंट्स की बात करें तो इन्हें पद्मश्री से सम्मानित कब किया गया था? 2020 में। उसी साल हॉकी के लिए उनको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड भी मिला था। तो ये दोनों अचीवमेंट्स इनकी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, Jemimah Rodrigues is related to which sport? Jemimah Rodrigues Maharashtra की रहने वाली हैं और इनका संबंध है फ्रेंड्स क्रिकेट से। नेक्स्ट है डोमराजू गुकेश, इनको शॉर्ट में डी गुकेश के नाम से भी जानते हैं। ये कौन से स्पोर्ट से एसोसिएटेड हैं? फ्रेंड्स बात करते हैं डी गुकेश की, तो इनका संबंध कौन से स्पोर्ट से है? सही आंसर है चेस से बिलोंग करते हैं और स्टेट भी ध्यान रखेंगे तमिलनाडु। डी गुकेश जो है ना ये सिक्सटीथ नंबर के चेस ग्रैंड मास्टर बने थे। और अगर हम रिसेंट की ग्रैंड मास्टर की बात करते हैं तो कौन है? तो सेवेंटी नाइन्थ नंबर के ये रिसेंट के ग्रैंड मास्टर हैं, इनका नाम है एम प्रणीश। नेक्स्ट क्वेश्चन है with which sport is Pranav Anand associated? Pranav Anand Karnataka के रहने वाली हैं और इनका संबंध है चेस से। अगला क्वेश्चन है with which game is Joe Root associated? Joe Root किस खेल से संबंधित है? सही आंसर है फ्रेंड्स क्रिकेट। और कौन सी कंट्री के रहने वाले हैं? ये इंग्लैंड से बिलोंग करती हैं। With which sport is Akane Yamaguchi associated? Akane Yamaguchi related हैं, बिलोंग करती हैं देखिए जापान से और एसोसिएटेड हैं ये बैडमिंटन स्पोर्ट से। नेक्स्ट है Apeksha Fernandes is related to which sport? Apeksha Fernandes का संबंध किस खेल से है? सही आंसर है स्विमिंग से और इंडिया की महाराष्ट्र स्टेट से बिलोंग करती हैं। Parul Chaudhary is related to which sport? Parul Chaudhary Uttar Pradesh की रहने वाली हैं और इनका संबंध है रेस दौड़ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है with which game is Magnus Carlsen associated? Magnus Carlsen जो है नॉर्वे कंट्री से बिलोंग करते हैं और ये एसोसिएटेड हैं फ्रेंड्स शतरंज से। अगला क्वेश्चन है with which game is Antim Panghal related? Antim Panghal इनका संबंध किस खेल से है? तो ये बिलोंग करती हैं रेसलिंग से और ये रहने वाली हैं इंडिया की हरियाणा स्टेट की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Manisha Kalyan is associated with which sport? Manisha Kalyan किस खेल से संबंधित है? सही आंसर है फ्रेंड्स, फुटबॉल से इनका संबंध है। और मनीषा कल्याण कौन सी स्टेट की हैं? तो ये भी ध्यान रखेंगे, पंजाब से ये बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, with which sport is Bhavani Devi associated? Bhavani Devi किस खेल से संबंधित है? तो इनका संबंध है फ्रेंड्स फेंसिंग। फेंसिंग का मतलब क्या होता है? तलवारबाजी। तो तलवारबाजी से इनका संबंध है और कौन सी स्टेट की रहने वाली हैं ये? तमिलनाडु की। तो इसी के साथ फ्रेंड्स आज की हमारी वीडियो के हो जाते हैं सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट। चलिए आप लोगों के लिए टेस्ट है और इस टेस्ट में आप लोगों के लिए फ्रेंड्स एक गिफ्ट भी रखा है और वो गिफ्ट क्या है, आपको क्या करना है, सिंपली इनके आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। जो भी दस लकी स्टूडेंट्स होंगे जिनके आंसर बिल्कुल सही होंगे उनको हमारी तरफ से जो ईयरली eBook है वो फ्री में दी जाएगी। तो आप लोग इन सभी इन दोनों क्वेश्चंस को ज़रूर अटैम्प्ट करें। दोनों क्वेश्चंस में से पहला क्वेश्चन है, मेल प्लेयर लियोनल मेसी जो कि अर्जेंटीना से हैं is related to which sport. Easy question और आप आराम से देखिए इन क्वेश्चंस को बता सकते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, लियोनल मेसी का संबंध कौन से स्पोर्ट से है? सेकंड क्वेश्चन है, फीमेल प्लेयर मीराबाई चानू ये मणिपुर की रहने वाली हैं, is related to which sport. तो आपके पास में देखिए चार ऑप्शन हैं, आपको बताना है इनमें से कि मीराबाई चानू कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आज की हमारी कंप्लीट वीडियो, जिसने भी हमने इसमें क्वेश्चंस कवर करे हैं, जो भी मैंने आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताई है साथ ही में, वो सभी आपके एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रही हैं उन सभी एग्ज़ाम में ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। और फ्रेंड्स अगर आप हमारी वीडियोस के फ्री में नोट्स पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग हमारी वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें। वेबसाइट है Ravi Aditi classes dot com, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। So thank you so much for watching this video.